नमस्कार दोस्तों, मैं रेवती रमन आप सभी का स्वागत करता हूं inspiring agricon पे। आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। महत्वपूर्ण ऐसे रह, इसलिए रहने वाले क्योंकि हम यहाँ पे इंडिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं, जो आपकी स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में आती है, Govind GB Pant university, Govind Ballabh Patel university of agriculture and technology, जो कि आपकी उत्तराखंड में है, पंतनगर उत्तराखंड में यूनिवर्सिटी आपकी है। बहुत ही आपकी टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी है आपकी ऑल ओवर इंडिया में, जिसकी रैंकिंग आपकी काफ़ी अच्छी है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे यूजी Pg पीएचडी, आपको एग्रीकल्चर या फिर बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या फिर बीबीएससी में आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको कैसे एडमिशन मिलेगा, और यहाँ पे ऑल इंडिया स्टूडेंट एलिजिबल है, यहाँ पे ऑल इंडिया स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। क्या क्या कंप्लीट प्रोसेस है, कब फॉर्म निकलेंगे, ठीक है, कब आपका एग्जाम होगा, ठीक है, वो हम सारी बातें आज की इस क्लास मतलब इस वीडियो में करने वाले हैं। थोड़ा डिटेल में वीडियो जाएगी, बट जानकारी एक ही वीडियो में सारी मिलेगी आपको, सिलेबस के बारे में, एग्जाम पैटर्न के बारे में, हर एक चीज आपको सारी डिस्कस की जाएगी। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे दोस्तों नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि समय समय पर आपको अगली वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती जाए, क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से आपको डिटेल में जब फॉर्म निकलेंगे, कैसे फिलअप होंगे, कैसे काउंसलिंग होगी, कैसे एडमिशन होगा, वो सारी जानकारी आपको वहां यहाँ पे वन बाय वन आपको मिलती रहेगी। तो उसके लिए आपको चैनल को क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करके रखना है। देखो, अगर हम बात करते हैं जो आपका अगर जी पंत की बात करें तो यहाँ पे आपका यूजी Pg पीएचडी तीनों कोर्स की बात करना चाहेंगे हम, ठीक है। तो आपका जी GBPUAT करके आपका एग्जामिनेशन होता है, हर साल ये एग्जामिनेशन होता है, और 2024 में कब तक आपका ये होने वाला है वो भी हम बात करेंगे। तो इस एग्जामिनेशन की बात करें तो आप सभी को ध्यान देना है कि किन किन बातों का ध्यान आपको रखना है, कौन कौन। देखो, पहले मैंने बता दें यहाँ पे ऑल इंडिया स्टूडेंट एलिजिबल है, आप कहीं के भी रहने वाले हो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो बीबीएससी में, वेटनरी में, और दूसरी बात यहाँ पे एग्रीकल्चर में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, तो वो आपको ध्यान रखना है। देखो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं आपका एक्सपेक्टेड जो है, यहाँ पे जो आपका फॉर्म होते हैं, एक्सपेक्टेड जो आपकी फॉर्म की डेट है, पिछली बार आपका जो है जून में फॉर्म फिलअप हुआ था, लेकिन आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म कब फिलअप होगा ऐसा एक्सपेक्टेड बात करें तो वो आपका जो है एक्सपेक्टेड आपका जो है मई में, अप्रैल और मई महीने में, ठीक है, आपका फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है, जब भी फॉर्म फिलअप होंगे तो आपको अपडेट दे दिया जाएगा। फॉर्म की फीस रहती है जनरल, ओबीसी और अदर, अदर कैटेगरी की बारह सौ रुपए, एससी और एसटी वालों की रहती है छह सौ रुपए फॉर्म की, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से आपको चाहिए, डॉक्यूमेंट की सारी लिस्ट यहाँ पे दी गई है, जिसमें कि आपका जो है आ, ये काउंसलिंग के डॉक्यूमेंट्स की दी गई है, ये हम बाद में डिस्कशन करेंगे इसके बारे में, ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। लेकिन हम और जो चीजें इंपॉर्टेंट है उसके बारे में यहाँ पे हम आज की इस क्लास में बात करने वाले हैं, वीडियो में बात करने वाले हैं।
ठीक है, कोर्सेज की बात कर लेते हैं। देखो कोर्सेज कौन कौन से यहाँ पे होंगे, ठीक है, कोर्सेज की बात करेंगे तो थोड़ा सा फास्ट करते हैं। देखो इसमें काफ़ी चीज़ें हैं प्रोस्पेक्टस में, आके प्रोस्पेक्टस जो है ये मैं आपको दे दूंगा इसको, ठीक है, प्रोस्पेक्टस में आपको इसको जो है शेयर कर दूंगा, ठीक है। आपको देखो यहाँ पे अगर बात करते हैं, I think से ये वाला नहीं, आपको एक सेकेंड, ऑफिशियल साइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया है, ठीक है, साइट का लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है, आपकी ऑफिशियल साइट है, ठीक है, इसकी देखो यहाँ पे जो कोर्सेज आपके हैं ना वो आपके हैं एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर आपका है, फॉरेस्ट्री आपको मिलेगा, बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, तो वो सारे यहाँ पे कोर्सेज आपको मिलने वाले हैं, और ठीक है इसमें, ठीक है, एक बार फिर से मैं सर्च करके देखता हूँ, हाँ यही है आपका, ठीक है, यही है, ये वाला आपका, ठीक है, ये वाला प्रोस्पेक्टस है, गलती से कोई और ओपन हो गया था, ये वाला, इसमें सारी इंफॉर्मेशन आपकी दी गई है। इसमें जो सीट्स आपकी रिजर्वेशन होती है, देखो इसमें ऑल इंडिया जो कैंडिडेट होते हैं यहाँ पे 15% जो सीट्स होती हैं वो ऑल इंडिया स्टूडेंट्स के लिए रहती हैं, जो कि आपकी किस बेसिस पे होगी, ध्यान देना। यहाँ पे दो तरह से एडमिशन होता है इस कॉलेज में, दो तरह से कैसे होता है मैं आपको समझा देता हूं अच्छे से कि यहाँ पे दो तरह से एडमिशन आपका होगा। कैसे होगा, एक तो आपका एडमिशन होगा यहाँ पे, पहले हम बात कर रहे थे बीबीएससी कोर्स की, वेटनरी की बात कर लेते हैं। वेटनरी में होगा दो तरह से एडमिशन, एक होगा नीट के थ्रू, एक होगा GBPUAT का अपना एग्जाम होगा यूजी का, उसके थ्रू होगा। ये दो एग्जाम आप दे सकते हो यहाँ में एडमिशन, इसके लिए एडमिशन लेने के लिए। जो आपका नीट के थ्रू होगा, ठीक है, इसमें आपको veterinary council of India BCI की आपको काउंसलिंग करवानी पड़ती है, ठीक है, जो कि 15% सीट्स के लिए होता है। और जो 85% सीट्स के लिए होता है वो आपका होता है यहाँ पे GBPUAT का अपना एग्जाम, ठीक है, बीबीएससी के लिए। और वही हम बात करते हैं आपकी BSC Agriculture की बात कर लेते हैं, BSC Agriculture या फिर कोई और कोर्स की बात करते हैं, बीटेक की बात भी कर लेते हैं। पहले BSC Agriculture की बात कर लेते हैं। तो BSC Agriculture में यहाँ पे एडमिशन जो होगा वो होगा CUET ICAR के थ्रू, ये होगा ओनली ओनली आपका 20% सीट्स के लिए। किसके लिए? 20% सीट्स के लिए। और आपका GBPUAT का भी आपका अलग से एग्जाम होगा, ठीक है, यूजी एग्जाम होगा जिसमें आपका जो है 80% सीट्स के लिए एडमिशन होगा, ठीक है।
अब यहाँ पे बात कर लेते हैं, आप चाहे इसके थ्रू जाओ, आप चाहे इसके थ्रू जाओ, आप चाहे इसके थ्रू जाओ, आप इसके थ्रू जाओ, मतलब आप किसी भी आ, मतलब स्टेट के रहने वाले हो, आप ये सारे एग्जाम दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप सारे एग्जामिनेशन दे सकते हो। अब यहाँ बात कर लेते हैं जो ये एग्जामिनेशन है आपके, कि यहाँ पे जो GBPUAT की बात कर लेते हैं, CUET ICAR के बारे में अलग से वीडियो बनाई गई है, नीट के बारे में आप सभी को पता है, लेकिन हम GBPUAT के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे? GBPUAT के बारे में बात कर लेंगे, यूजी के बारे में। Pg का भी ऐसा ही सेम है, ठीक है। और बीटेक के लिए यहाँ पे जेई के थ्रू होता है ऑल इंडिया, और बाकी जो है यूनिवर्सिटी का अपना एग्जाम भी होता है बीटेक के लिए, जो बीटेक के कोर्सेज होते हैं। GBPUAT UG का जो एग्जामिनेशन होगा, इसमें जो आपकी बीबीएससी के लिए है कितनी सीटें, 85% सीट्स हैं, और BSC Agriculture के लिए हैं कितनी है, 80% है, कितनी है, 80% सीट्स हैं, ठीक है। इसमें ये जो सीटें हैं ये दो तरह से डिवाइडेड है, कैसे कैसे हैं ध्यान देना। यहाँ पे ये जो सीट्स आपकी हैं, इसमें कुछ सीटें जो आपकी हैं वो आपकी हैं नॉर्मल सीट्स, नॉर्मल सीट्स हैं, कुछ आपकी क्या है सेल्फ फाइनेंसिंग सीट है, ध्यान देना यहाँ पे सेल्फ फाइनेंसिंग सीट है, नॉर्मल सीट्स है, सेल्फ फाइनेंसिंग सीट्स है, ये दो तरह की सीट्स आपके यहाँ पे देखने को मिलेंगी। जो आपकी नॉर्मल सीट है इसमें ओनली जो अप्लाई कर सकते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे कौन कौन कैंडिडेट, उत्तराखंड, उत्तराखंड जो स्टेट के हैं, उत्तराखंड स्टेट जो डोमिसाइल स्टूडेंट है, ठीक है, उत्तराखंड के, वो एलिजिबल है। दूसरा यहाँ पे जे एंड के, ठीक है, जम्मू कश्मीर के लिए अलग से यहाँ पे नॉर्मल के लिए कोटा है, ठीक है, वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पे नॉर्मल में एक कोटा आपका एनआरआई का भी है आपका अलग से, ठीक है, वो भी एक बार देख लें, जिसके पास एनआरआई स्पॉन्सर्ड है, ठीक है, वो भी यहाँ पे अलग से कोटा है, लेकिन फीस बहुत ज्यादा उसकी। जो यहाँ पे सेल्फ फाइनेंसिंग है, ये जो सीट्स आपकी रहेंगी, काफी सीट्स सेल्फ फाइनेंसिंग, बहुत सीट्स यहाँ पे हैं, बीबीएससी की काफी ज्यादा सीट्स हैं और बहुत कम कट ऑफ जाता है यहाँ पे सेल्फ फाइनेंसिंग का, इसका एग्रीकल्चर का कट ऑफ कम जाता है यहाँ पे, ठीक है। इसमें जो सीट्स आपकी सेल्फ फाइनेंसिंग की बात करें, इसमें जो एलिजिबल है वो उत्तराखंड वाले भी हैं, उत्तराखंड वाले भी इसमें भर सकते हैं, और इसमें ऑल इंडिया स्टूडेंट भी भर सकते हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट, आप कहीं के भी रहने वाले हो सभी भर सकते हैं, ठीक है। सेल्फ फाइनेंसिंग चाहे फिर बीबीएससी हो आपका, चाहे फिर आपका क्या हो, आपका एग्रीकल्चर हो, चाहे फिर और भी कोर्सेज हो आपके, या फिर एमएससी एग्रीकल्चर हो, एमएससी के और भी कोर्सेज आपके, बहुत ज्यादा कोर्सेज यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको, ऐसा नहीं है, ठीक, काफी कोर्सेज आपको देखने को मिलेंगे। तो ये आपको जो है ध्यान यहाँ पे रखना है, क्या रखना है, ध्यान रखना है कि मतलब अगर आप हिमाचल प्रदेश से हो, आप पंजाब से हो, आप जो है कहीं से वो आप यहाँ पे नॉर्मल पे नहीं जा सकते हो। नॉर्मल पे आप अगर आपको जाना है नॉर्मल सीट के लिए, तो बीबीएससी के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नीट के थ्रू जाना पड़ेगा, नीट के थ्रू बीसीआई काउंसलिंग के थ्रू जाना पड़ेगा। अगर आपको जाना है यहाँ पे नॉर्मल सीट में एग्रीकल्चर में, तो आपको ICAR काउंसलिंग के थ्रू जाना पड़ेगा, आपको ICAR काउंसलिंग करनी पड़ेगी और सीयूईटी का देना पड़ेगा एग्जाम।
ठीक है, CUET का देना पड़ेगा एग्जाम, इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और CUET में आपको कॉम्बिनेशन जो है, आप यहाँ पे कॉम्बिनेशन, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या रहते हैं जो है एग्रीकल्चर के, ध्यान देना। अगर आपको CUET एग्जाम देना है तो CUET एग्जाम में आपको एग्रीकल्चर के लिए कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देने पड़ेंगे। नंबर एक, आप ले सकते हो पीसीए, फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर, और आप ले सकते हो पीसीएम और पीसीबी। ओनली जो आपके तीन ही कॉम्बिनेशन है, इन्हीं तीन में से आप दे सकते हो। यहाँ पे एबीसी नहीं दे सकते हो, एग्रीकल्चर बायोलॉजी और केमिस्ट्री से पेपर आप नहीं दे सकते, आप एलिजिबल नहीं होंगे, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आप जब भी पेपर दोगे, अगर आपको जी पंत में एडमिशन लेना है तो आपके इन सब्जेक्ट ग्रुप्स आप दे सकते हो, फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, इनके साथ आप दे सकते हो। अब इसमें भी ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके प्लस टू में जो सब्जेक्ट आपने ट्वेल्थ में आपके ये सब्जेक्ट होने चाहिए। अगर आपका ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से पेपर देना, अगर आपका बायोलॉजी है तो बायोलॉजी से देना, अगर आपका एग्रीकल्चर है तो एग्रीकल्चर से देना। तो ये सब्जेक्ट आपके होने चाहिए प्लस टू में, तभी आप दे सकते हो CUET का। और अगर हम बात करते हैं, अगर आप GBPUAT देते हैं तो GBPUAT के लिए आपको सब्जेक्ट कौन कौन से देने पड़ेंगे। इसमें और भी एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आते हैं, लेकिन मेन सब्जेक्ट जो आपके हैं वो है आपके जिन स्टूडेंट को एग्रीकल्चर में लेना है, एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर एंड बीबीएससी, इन दोनों के लिए पेपर होता है सेम। जिनके नंबर अच्छे होते हैं वो बीबीएससी में जाते हैं, जिनके नंबर उससे कम होते हैं वो एग्रीकल्चर में जाते हैं। दोनों के लिए पेपर सेम होगा। पेपर में क्या होंगे, फिजिक्स होगा, केमिस्ट्री होगा, बायोलॉजी होगा, ठीक है, ये कॉम्बिनेशन रहेगा। लेकिन अगर आपको ओनली एग्रीकल्चर के लिए अप्लाई करना है, ठीक है, तो एग्रीकल्चर के लिए पीसीबी भी रहेगा, पीसीएम भी रहेगा और यहाँ पे पीसीए भी रहेगा, ये सब्जेक्ट रहेंगे। आप इन तीन सब्जेक्ट में से आप एग्रीकल्चर के लिए किसी से भी तैयारी कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको सिर्फ पीसीबी ही यही देना पड़ेगा। अगर आपको बीटेक के कोर्सेज लेने हैं, बीटेक के जितने भी कोर्सेज आपके हैं, तो उसके लिए पीसीएम का होना बहुत जरूरी है, पीसीएम का होना जरूरी है, एक्सेप्ट बीटेक बायोटेक्नोलॉजी। बीटेक जो बायोटेक्नोलॉजी कोर्स है, बीटेक बायोटेक्नोलॉजी में पीसीएम वाला भी और पीसीबी वाला दोनों एलिजिबल है, पीसीएम वाला भी है और पीसीबी वाला भी एलिजिबल है बीटेक बायोटेक्नोलॉजी कोर्स में यहाँ पे, ठीक है। बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में पीसीएम वाला ही जा सकता है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा सब्जेक्ट को चूज करती बारी। तो ये हमने सब्जेक्ट की बात कर ली। अब हम यहाँ पे कुछ और भी चीजें हम देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए हैं, जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले आपका यहाँ पे करने वाले हैं एग्जामिनेशन के लिए, तो वो हम वन बाय वन यहाँ पे देख लेते हैं। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन इन्फॉर्मेशन देखो सारी मिलेगी आपको, ऐसा नहीं है इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, ठीक है। और आगे भी आपको चैनल के माध्यम से डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन हम देते जाएंगे इस चैनल के माध्यम से, GBPUAT के बारे में, जी Pant University के बारे में, चाहे बीबीएससी कोर्स हो आपका, चाहे फिर आपका दूसरा कोर्स हो, दोनों के बारे में आपको डिटेल में जो है वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। और बाकी यहाँ पे रिजर्वेशन भी एक बार देख लेना, अलग अलग रिजर्वेशन कोटाज यहाँ पे हैं, ठीक है। इसको मैं एक बार आपको भेज दूंगा और टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे आप देख लेना इसको। और यहाँ पे देखो सेंटर कहाँ कहाँ पे है, आपको जो पेपर है कहाँ कहाँ पे जाके दे सकते हो आप। सेंटर यूजी के लिए, यूजी ग्रेजुएशन के लिए अगर आपको BSC Agriculture बीबीएससी के लिए देना हो पेपर तो अल्मोड़ा में सेंटर है इसका, देहरादून में सेंटर, ठीक है, हल्द्वानी में है, पंतनगर में है, ठीक है, पिथौरागढ़ में है और ऋषिकेश में है, श्रीनगर में है, ठीक है। ये यूजी के लिए। एमएससी के लिए पेपर देना तो देहरादून और पंतनगर में, एमसीए के लिए देना तो पंतनगर में ही है, और पीएचडी के लिए देना तो पंतनगर में आपका क्या रहेगा, सेंटर रहेगा एग्जाम का, ठीक है। और एग्जाम जो आपका होने वाला है वो एग्जाम आपका जो होगा, इसका एग्जाम आपका जून महीने में हो जाएगा, ठीक है। जून महीने में एक्सपेक्टेड है कि जून महीने में आपका एग्जामिनेशन हो सकता है, ठीक है। और बाकी जो फॉर्म मैंने आपको बता दिया, फॉर्म जो आपके होंगे वो आपके यहाँ पे लिखा है एग्रीकल्चर के लिए जो फॉर्म है ना आपके एक्सपेक्टेड मतलब अप्रैल महीना, मतलब मार्च अप्रैल मान के चलो, मार्च और अप्रैल में निकल जाएंगे आपके फॉर्म इसके, ठीक है, मार्च अप्रैल महीने में। और आपका जो है इसका जून में पेपर आपका हो ही जाएगा इसका। और बाकी यहाँ पे सीट्स आपकी दी गई हैं, बाकी हम ये एमएससी की सीट्स आपकी दी है। एमएससी में देखो कोर्स कौन कौन से यहाँ पे कोर्स देख लो आप सारे। यहाँ पे एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है, एग्रोनॉमी है, एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी है, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन एजुकेशन है, entomology, genetics and plant breeding है, फ्रूट साइंस है, फ्लोरिकल्चर है, प्लांट पैथोलॉजी है, सॉइल साइंस है, वेजिटेबल साइंस है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, farm machinery and power engineering है, ठीक है, इरिगेशन ड्राइनेज एंड इंजीनियरिंग है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है आपका, ठीक है, और सॉइल वाटर कंजर्वेशन इंजीनियरिंग है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, फूड एंड न्यूट्रिशन है, अपीरल एंड टेक्सटाइल सोर्सेज है। और Pg वालों के लिए अगर प्रेपरेशन के लिए कोर्स चाहिए, कोर्स आपको मिल जाएगा। एमएससी के लिए कंप्लीट कोर्स मिलेगा आपको, स्टेट यूनिवर्सिटीज के लिए, जीबी पंत के लिए आपको मिल जाएगा। अगर आपको मुझे कॉल कर लेना, कॉन्टैक्ट कर लेना, डिस्क्रिप्शन पे नंबर दिया है, पर्सनल नंबर आपको मेरा मिल जाएगा, या फिर मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं eight two one nine eight four two nine double one पे, इस पर व्हाट्सएप करो, ठीक है, आपको Pg के बारे में डिटेल में कोर्स इसका मिल जाएगा, ठीक है, एमएससी का। और बाकी यहाँ पे यूजी के कोर्स देख लेते हैं, यूजी कौन कौन से कोर्सेज हैं, ठीक है। यूजी कोर्सेज देखो, एक तो बीबीएससी आपका एग्रीकल्चर है, आपका हॉर्टिकल्चर यहाँ पे अवेलेबल है, आपका बीएफएससी कोर्स यहाँ पे अवेलेबल, देखो यहाँ पे ये कोर्सेज है। और यहाँ पे देखो सीट्स देखो कितनी कितनी सीट्स आपकी अवेलेबल है। देखो अगर BSc ऑनर्स एग्रीकल्चर की बात करें तो यहाँ पे आपकी टोटल जो सीट्स हैं आपकी उत्तराखंड जो डोमिसाइल के लिए हैं वो है वन थर्टी सीट्स हैं, ठीक है, और ट्वेंटी सिक्स है पेमेंट सीट। और उसके बाद कम्युनिटी साइंस भी यहाँ पे कोर्स है, सेवेंटी सीट्स यहाँ पे उत्तराखंड के लिए, टेन सीट्स यहाँ पे सेल्फ फाइनेंसिंग है। बीबीएससी और एनिमल हस्बेंड्री की बात करते हैं तो इसमें सिक्सटी टू सीट्स उत्तराखंड के लिए, ट्वेंटी फोर सीट यहाँ पे सेल्फ फाइनेंसिंग है बीबीएससी की, ठीक है। और उसके बाद बीएफएससी फिशरी साइंस की यहाँ पे ट्वेंटी फोर जो सीट्स आपकी हैं वो यहाँ पे उत्तराखंड वालों के लिए, चार सीट है self financing. BTech food technology की यहाँ पे जो है सेल्फ फाइनेंसिंग कोई भी सीट नहीं है, और यहाँ पे थर्टी सीट्स हैं टोटल आपकी।
ठीक है। और पंद्रह सीट्स यहाँ पे, पंद्रह थर्टी सीट जो बीटेक फूड टेक्नोलॉजी के लिए, पंद्रह सीट यहाँ पे उत्तराखंड वालों का, पंद्रह सीट यहाँ पे अदर स्टेट वालों को है। बीटेक बायोटेक्नोलॉजी की सेल्फ फाइनेंसिंग नहीं है, यहाँ पे चालीस सीटें टोटल है, बीस इसमें उत्तराखंड वालों के लिए, बीस है यहाँ पे जो है अदर स्टेट वालों के लिए, ठीक है। बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग यहाँ पे है, सिक्सटी सीट्स, साठ सीट यहाँ पे टोटल एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग में सिक्सटी है, बीटेक कंप्यूटर इंजीनियरिंग में यहाँ पे सिक्सटी है, बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए सिक्सटी है, BTech electronics and communication engineering के लिए फोर्टी फाइव है, बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए सिक्सटी है, BTech industrial and production engineering के लिए सिक्सटी फोर्टी फाइव है, बीटेक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए फोर्टी फाइव सीट्स हैं यहाँ पे, ठीक है। ये सारी सीट्स हैं, बट ये जो कोर्सेज आपके हैं इसमें एडमिशन आपका GBPUAT के थ्रू होगा और दूसरा आपका जेई के थ्रू यहाँ पे एडमिशन होता है, ठीक है। जेई एग्जाम के थ्रू यहाँ पे एडमिशन इसमें होता है, क्लियर है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे फीस देख लो भाई, फीस कितनी है कोर्स की, यहाँ पे फीस के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा मैं बता दूं। जो स्टूडेंट अदर स्टेट वाले GBPUAT एग्जाम देंगे और सेल्फ फाइनेंसिंग में अगर आपको एडमिशन लेना है तो सेल्फ फाइनेंसिंग की एडमिशन के लिए यहाँ पे फीस ज्यादा रहेगी। बीबीएससी और एनिमल हस्बेंड्री के लिए यहाँ पे पांच लाख पर एनम रहेगी आपकी, ठीक है। और BSC Agriculture के लिए एक साल की एक लाख रहेगी, कम्युनिटी साइंस के लिए पचास हजार रहेगी साल की, बीबीएससी के लिए पचास हजार रहेगी, बीटेक फूड टेक्नोलॉजी के लिए एक लाख एक साल की और बीटेक बायोटेक्नोलॉजी के लिए पचास हजार एक साल की फीस यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। और ये जो फीस है आपकी, टोटल फीस आपकी जो यूनिवर्सिटी फीस है और आपकी जो है यूनिवर्सिटी रूटीन फीस है, सारी फीस आपकी इकट्ठी कर दी है इसमें ये। पर बीबीएससी की पांच लाख फीस रहेगी साल की, ये ध्यान रखना आप सभी, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना ही पड़ेगा, ये आपको ध्यान यहाँ पे रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे इसके बाद बात कर लेते हैं, यहाँ पे किसकी बात करेंगे हम, एग्जामिनेशन पैटर्न की बात कर लेते हैं कि एग्जामिनेशन पैटर्न आपका क्या रहेगा। और सिलेबस देखो, सिलेबस आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ का है ग्रेजुएशन के लिए, ठीक है। और बाकी जो है, बाकी अदर अगर बात करते हैं तो आ, बाकी जो आ, आपका ग्रेजुएशन के लिए आपका इलेवन ट्वेल्थ का रहेगा। और बाकी अदर अगर बात करते हैं किसकी, आपकी एमएससी की, तो एमएससी में अगर आपको एग्रीकल्चर से करना है तो एग्रीकल्चर का पूरा सिलेबस रहेगा, पूरे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, एग्रोनॉमी, क्या बोलते हैं आपको, हॉर्टिकल्चर, आपको सारे सब्जेक्ट ये पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। बाकी हम देख लेते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न, एक बार देख लेते हैं कि एग्जाम पैटर्न क्या है आपका, ठीक है। एग्जामिनेशन पैटर्न पता नहीं पीछे छोड़ तो नहीं दिया होगा मैंने, I think से मुझे जो लगता है, ठीक है। आप फिर अलग से मैं वीडियो आपको दे दूंगा बना के उसकी, ऐसा नहीं है, आपको वीडियोस वैसे मिलती भी जाएंगी कि एग्जाम पे क्या क्या, क्योंकि इसमें आपके अलग से भी सब्जेक्ट आते हैं, ऐसा नहीं है आपको यही सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, कुछ मेंटल एबिलिटी वगैरह होता है इसमें, उसके क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, वो भी आपके सब्जेक्ट यहाँ पे रहते हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। तो वो आपको सारे सब्जेक्ट यहाँ पे पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। I think इसका पहले है इसका एग्जामिनेशन का, ठीक है, एग्जामिनेशन का पैटर्न आपका पहले है इसमें। तो मेरा यही कहना भाई, टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी है, आप ज़रूर एक बार देखिएगा, आपको अप्लाई करके ज़रूर यहाँ पे रखना है अपनी एडमिशन को कंफर्म करने के लिए। जितना ज़्यादा आपके पास ऑप्शन होंगे उतना बेटर आप सभी के लिए रहेगा, जितने कम ऑप्शन आपके लिए होंगे तो उतना कम, उतना वो आपके लिए सही नहीं रहेगा। क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा होता है कई बार एडमिशन आपको कहीं पे अगर आपने सोचा कि मैंने इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो वहाँ पे कट ऑफ कई बार हाई रहती है, स्कोर कम होता है, तो वो कई पैरामीटर्स होते हैं, तो एडमिशन आपकी नहीं हो पाती है, साल, साल बर्बाद हो जाता है। तो इससे एक ये भी एक बेटर ऑप्शन है कि इस ऑप्शन के थ्रू आप इन कोर्सों में आप यहाँ पे भी एडमिशन ले सकते हो इस कॉलेज में, ठीक है। और एडमिशन का पूरा जो प्रोसेस है मैंने आपको बता दिया है, एग्जाम होगा आपका और कैसे कैसे यहाँ पे होगा, और बाकी आगे की जो इन्फॉर्मेशन है उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती जाएगी। ठीक है, टोटली जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे मिलती जाएगी एग्जामिनेशन के बारे में, ठीक है। बाकी जो एग्जाम पैटर्न है मुझे लगता है कि आई थिंक से मैं इसका अलग से आपको जो है क्या करूँगा, डिस्कशन करेंगे हम एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में, ठीक है। तो हम अलग से एक वीडियो लेके आएंगे प्रॉपर तरीके से कि कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे यूजी, Pg और पीएचडी के लिए, तीनों के लिए हम बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है। बट अभी के लिए जो फिलहाल के लिए ये है कि आपका एग्जामिनेशन जो आपका है वो आपका इसका जून महीने में हो सकता है, चांसेस हैं, और आपके अप्रैल मार्च अप्रैल महीने में फॉर्म निकलेंगे। जब भी फॉर्म निकलेंगे मैं आपको बता दूंगा। बाकी हम इसी तरह की वीडियोस हम फिर से आप सभी के सामने लेके आएंगे। नेक्स्ट वीडियोस आपको मिलेगी अभी अदर नेक्स्ट वीडियो हमारी आने वाले चौधरी चरण सिंह जो हिसार यूनिवर्सिटी है उसके ऊपर आएगी, बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटी है, ठीक है, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। पालमपुर यूनिवर्सिटी के ऊपर आपको वीडियो मिलेगी, ठीक है। जो यहाँ पे डाउट है सर पालमपुर वाला का भी बता दीजिए प्लीज़, क्योंकि पालमपुर का भी अपडेट आपका आ गया है, तो उसका भी अपडेट आपका आ चुका है पालमपुर का, वो भी हम जो है डिस्कशन करेंगे, ठीक है। पालमपुर का भी आपको वीडियो मिलेगी, आपको जो है कल आपको पालमपुर के ऊपर वीडियो मिलेगी, और उसके बाद आपको जो है हरियाणा जो यूनिवर्सिटी आपको इसके ऊपर मिलेगी, और फिर उसके बाद आपको पंजाब यूनिवर्सिटी के बारे में मिलेगी, फिर आपको मिलेगी जीबी पंत के बारे में, ठीक, सॉरी जीबी पंत नहीं, सॉरी आपको जो है वाई एस परमार के बारे में वीडियो, तो आपको वो मिलती रहेंगी रेगुलर बेसिस पे, आपको वीडियो डेली बेसिस पे मिलती रहेंगी, ठीक है। शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट पे इस चैनल के माध्यम से, तो सेवन फोर्टी फाइव पे आपको आना है। कोई डाउट्स होंगे तो वो डाउट्स भी आपके डिस्कस यहाँ पे किए जाते हैं, ठीक है। बाकी GBPUAT की अगर कोई एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से तैयारी कर रहा है तो उन सभी को जो है क्लासेस मिल जाएंगी हमारे चैनल पे। चैनल पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ाऊंगा, अभी कुछ दिनों बाद सीरीज चलेंगी, तो वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सारी क्लासेज में पढ़ाने वाला हूँ जी पंत के लिए। सर जेआरएफ के बारे में बताएं, कोई बात नहीं, जेआरएफ के बारे में देखो वीडियो मिलेंगे आपको, ऐसा नहीं है, आपको जरूर वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। जेआरएफ के बारे में वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। थोड़ा सा एक ही एक दिन में एक ही वीडियो बना सकता हूँ भाई, ठीक है। बाकी थैंक यू सो मच, बाकी सब्सक्राइब करके रखें, आपको वीडियो मिलती रहेंगी, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद आप सभी का।